इस समय हम जौनपुर में मौजूद हैं। Mangesh yadav जिसे यूपी एस टी एफ ने एनकाउंटर में मार गिराया और ये कहा आरोप उस पर है कि जो अट्ठाईस अगस्त को सुल्तानपुर में डकैती होती है उस डकैती में वो शामिल था। आरोप है। उनके पिताजी हैं, ये पीछे हमारे इनका मकान है Mangesh yadav का। इसमें बारिश अभी हो रही थी, तमाम लोग इनसे मिलने वाले आ रहे हैं, लेकिन ये इनका मकान है कि इनके घर पे कोई रह रुकने को भी यहाँ जगह नहीं है कि अगर बारिश होने लगे तो कोई यहाँ रुक जाए। ये तमाम कुर्सियाँ खाली है, ये तमाम आसपास लोग घूम रहे हैं क्योंकि यहाँ पे बारिश में छाँव नहीं है। इनके पिताजी हैं, पिताजी से बात करने पे इनका कहना है कि मैं वह भागा पिता हूँ जो अपने अपने बेटे को जवानी में जवान होने से पहले ही मेरे बेटे को पुलिस ने इनकाउंटर दिखाकर हत्या कर दी है। क्या आप कहाँ थे और क्या करते हैं?
मैं सर गुजरात में था।
अच्छा, क्या करते हैं आप?
गुजरात में मैं गाड़ी चलाता हूँ सर, और गाड़ी उसको मैं सिखाया भी था।
हम्म Mangesh yadav को।
हाँ, जुलाई में वो घर आया था।
अच्छा।
जुलाई में धान लगाने और मकाई सकाई बोने के चक्कर में वो रुक गया था।
हम्म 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 अच्छा।
और रुकने के बाद <clears throat> हमको वहाँ, हम तो गुजरात में थे, हमको तो पता ही नहीं चला। जब पता चला है उसकी ख़त्म कर दिए, तब हमको मालूम पड़ा कि हमारा लड़का आज ख़त्म मार दिए गोली इन लोग।
हम्म अच्छा, जब आपके घर वालों से बात हुई होगी तो घर वालों ने क्या बताया कि आपको कैसे Mangesh yadav को क्यों उठा के ले गए, क्या बात हुई, क्या पूछताछ के नाम पे कहा जा रहा है कि पूछताछ के लिए उठा के ले गए?
हमको यही यहाँ आया तो यही हमको घर वाले बता रहे हैं कि सोमवार को आए हैं रात में दो बजे, बाहर बाहर से आए हैं।
हम्म
लड़का हमारा खा पी के सोया था, लड़की हमारे और माँ दोनों साथ में सोई थी।
हम्म हम्म
उसको इन लोग ने उठाया और घर चेक किया और मंगेश को मार के दो थप्पड़ उठाया।
हम्म
लड़का हमारा सोया था, उठ के बैठ गया वो, तो घर और तलाश ले लिए।
हम्म
तलाश लिए के बाद इसकी माँ और बहन को उन लोग ने धमकी दिया,
हम्म
किसी का बताना मत कि मंगेश को मैं ले जा रहा हूँ, मंगेश को मैं ले जा रहा हूँ, केवल इतना ही पूछ चाँच करके मैं सुबह में दस बजे तुम्हारे लड़के को भेज दूंगा।
अच्छा अच्छा, तलाशी में जब एस टी एफ ने तलाशी ली, तलाशी में क्या मिला आपके घर से?
तलाशी में एटी पेटी सब देखे, कुछ पाएंगे, कुछ रहेगा तब पाएंगे ना साहब।
हम्म
जब कुछ है ही नहीं तो क्या पाएंगे वो।
हम्म
जब ये लाइन में है नहीं, चोरी छिनैती डकैती ये सब काम किया नहीं है तो क्या पाएंगे।
हम्म ये मुकदमे आपके लेकिन बेटे पे लगाए गए हैं पुलिस के द्वारा,
हाँ सर, ये फर्जी सब काम किया गया है।
फर्जी मुकदमे हैं।
हाँ, फर्जी एकदम वन टू are फर्जी है।
हम्म तो ये मंगेश के पिता हैं, इनका ये आरोप है कि जो मैं इनका बेटा है वो इन सब मामलों में नहीं था और वो जो है उस पे जितने मुकदमे हुए हैं अब तक वो फर्जी मुकदमे हैं, फर्जी।
हाँ,
तो अब आपकी क्या मांग है, जो प्रशासन है?
अब तो सर हमारा आग बुझ गया है। हमारा लड़का जब चला गया तो हम मांग क्या करेंगे? मांग यही है, हमको सी बी आई जांच होना चाहिए।
सी बी आई जांच होनी चाहिए।
हाँ, सी बी आई जांच होगा तभी मालूम पड़ जाएगा कहाँ कितना चोर था, कितना डकैत था, कितना मशहूर था।
हम्म लेकिन प्रशासन की तरफ से मजिस्ट्रेटिक की जांच जो है, मजिस्ट्रेट स्तर की जांच के लिए एस डी एम जांच करेंगे और जांच करके रिपोर्ट देंगे वो।
हाँ, तब हम तब मान जाएंगे सर।
हम्म
सी बी आई जांच हो जाएगी तो हम मान जाऊंगा।
सी बी आई जांच, सी बी आई पे ही भरोसा है
सी बी आई पे ही भरोसा, फालतू भरोसा ही नहीं ना, कोई भरोसा नहीं।
और किसी भी संस्थान पे।
जब उसको दस पंद्रह मुकदमा लिखा रहे हैं, बता रहे हैं, तो मैं क्या भरोसा रखूं सरकार को?
हम्म हम्म आपका बेटा इससे पहले भी कभी जेल गया है?
आप अरे जेल तो गया है, लड़कियां स्कूल में पढ़ रहे थे, आपस में झगड़ा, मोबाइल सोबाइल के चक्कर में एक बार उसको फंसाया गया था, तो मैं उसको छुड़ाया था भाई, और छुड़ा के फिर जौनपुर में बजा दिए थे, वहां से भी छुड़ाया, फिर पुलिस सुल्तानपुर वाली उठा ले गई, बंद किया।
हम्म तो आपको क्यों लगता है आपके बेटे को क्यों मारा गया?
मारा एक नाते गया सर। घर पे कोई गार्जियन नहीं था, रात में कोई गार्जियन मिला नहीं, औरत और लड़की को दबाव डाल के हमारे लड़के को उठा ले गए। अब मार के उनको क्या रिपोर्ट बनाना है, कितना झूठ बोलना है साहब, बिना सी बी आई जांच के मालूम नहीं चलेगा सर।
तो आपका ये मानना है कि आपके घर पे कोई नहीं था और उनको ये था कि कोई आवाज़ उठाने वाला भी नहीं होगा और इसलिए उनकी हत्या हुई।
हाँ हाँ हाँ, इसीलिए हत्या किया है सर। कोई न बोलने वाला मिलेगा न कोई डोलने वाला, और गार्जियन हम ही है, हम तो बाहर थे सर।
Akhilesh yadav कह रहे हैं कि Mangesh yadav की हत्या इसलिए कर दी गई कि वो Yadav था, जाति देखकर यहाँ इनकाउंटर किए जा रहे हैं।
अब साहब क्या हुआ सर, अभी जब पूरा इसको जांच होगी, सी बी आई जांच होगी तभी मालूम पड़ेगा ना भाई।
क्या आप आप भी ये मानते हैं कि आप Yadav होने के नाते आपके बेटे को मारा गया?
अब सर अब Yadav को हमको तो भरोसा है, यह नाते है, जब उसको अठारह उन्नीस मुकदमे लगाए जा रहे हैं तो जाति ही पर खींची जा रही ना भाई।
हम्म Akhilesh yadav से क्या उम्मीद है आपको? Akhilesh yadav लगातार इस मुद्दे पे आ, बात कर रख रहे हैं, ट्विटर पे तमाम लगातार आवाज़ उठा रहे हैं।
सर ये जब तक क्लियर नहीं होगा सी बी आई क्या, तब तक ये मालूम नहीं चलेगा सर।
सी बी आई जांच ही आप।
हाँ, हम सी बी आई जांच का मांग मांग रखेंगे। हाँ सर, इसके अलावा कुछ पता नहीं चलेगा।
तो ये Mangesh yadav के पिता राकेश यादव हैं। इनका मानना है कि जो इनका बेटा था, इनके बेटे को फर्जी यहाँ से उठाया गया। ऐसी इससे पहले कोई घटना में वो सम्मिलित नहीं था। जितने मुकदमे उस पर लगाए गए वो फर्जी मुकदमे हैं और एस टी एफ ने सिर्फ इसलिए उसको उठाया कि इनके घर पे इनकी जो पत्नी है वो और इनकी एक बेटी अकेले और Mangesh yadav यहाँ पे था और उन्हें ये था कि अगर Mangesh yadav को उठा लिया जाता है तो कोई इस पर जो है आवाज़ उठाने वाला नहीं है। और एक बड़ा इनका कहना है कि मेरा जो Yadav हैं, Yadav होना होने के नाते भी इनके बेटे की का इनकाउंटर हुआ। आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें ज़रूर बताएं। बने रहें हमारे साथ, मिलते हैं कहीं और। धन्यवाद।